आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ भंडारे वाली पूड़ी, बेहद नरम, बेहद सॉफ्ट, बिना किसी झंझट फटाफट बन जाती हैं और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं कि आप घर पर रोज़ इसी तरह भंडारे वाली पूड़ियाँ बनाना चाहेंगे। एकदम फूली फूली गोल गोल और खाने में बेहद tasty. Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा श्री सिंह और आप देख रहे हैं Vardan Pakwan.
तो चलिए इस मज़ेदार सी recipe को बनाना शुरू करते हैं।
भंडारे वाली पूड़ी बनाने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिया गया है आटा। अच्छे से आटे को छानकर उसका चोकर अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे लोगों के लिए यहाँ पे पूड़ियाँ बन रही हैं तो ज़्यादा आटा है, आप अपने हिसाब से कम आटा भी या फिर ज़्यादा आटा भी ले सकते हैं। बाकी इसके अंदर कुछ भी नहीं जाएगा और हम क्या करेंगे, इसका आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। तो देखिए एक थोड़ा थोड़ा पानी डाल रहे हैं और इसका एक सख्त आटा लगा के तैयार कर रहे हैं, क्योंकि इसकी पूड़ियाँ मिलेंगी इसीलिए ये सख्त लगाया जा रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे सारा आटा लगभग गूंद गया है। तो इसी तरह से टाइट एकदम आटा हमें यहाँ पे गूंद के तैयार कर लेना है। बाकी जैसा मैं आपको पहले भी बता चुकी, इसमें ना नमक जाएगा और ना ही मिर्ची। आप चाहें तो थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं स्वाद के अनुसार, और थोड़ी अजवाइन भी डाल सकते हैं, पर इन लोगों ने यहाँ पे इसमें कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ आटा लिया है। और ये देखिए यहाँ पर बढ़िया सी सब्जी भी बनके बिल्कुल तैयार है टमाटर आलू की भंडारे के लिए, यानी पूड़ियों के साथ खाने के लिए। और आटा भी हमारा अच्छे से गूंथ गया है। अब इन्होंने क्या किया है, देखिए यहाँ पे तेल डाला है, रिफाइंड डाला है और अच्छे से इसे मल्हार रहे हैं, जिससे इसकी जो लोइयां तैयार की जाएं बहुत ही ज़्यादा चिकनी तैयार हों। जितना ज़्यादा आटा को मल्हारा जाएगा, जितना ज़्यादा उसे गूंदा जाएगा, उतनी ही सॉफ्ट यहाँ पे पूड़ियाँ तैयार होंगी और उतना ही चिकना आटा होगा। यानी जो आटा होता है ना फटा-फटा सा, वो फटा-फटा सा नहीं रहेगा। तो इस तरह से गुत्थी लगाकर उसको अच्छे से मल्हारा जा रहा है। ये देखिए कुछ इस तरह से। और देखिए यहाँ पे सारा आटा अच्छे से इन्होंने मल्हार लिया है। इसके बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, लोइयाँ तोड़ के उसकी लोइयाँ काटी जा रही हैं, यानी कि जिसे हम पेड़ा बोलते हैं ना, तो वो पेड़ा काट काट के रख रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे पेड़े बनके तैयार हैं, यानी जो लोइयाँ हैं बना ली गई हैं और अभी काफ़ी सारी लोइयाँ बनाने के लिए रह गई हैं। और इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से इनको बेलना है। और ये देखिए लोइयों को अच्छे से काटने के बाद ये देखिए पूड़ियाँ बेलना यहाँ पे शुरू हो गया है और सारी पूड़ियाँ इसी तरह से बेल के रख ली जाएंगी। मतलब जितनी जितनी बिलेंगी, काफ़ी काफ़ी बड़े से यहाँ पे थाल जैसे हैं उसमें ये पूड़ियाँ रखी जा रही हैं। साथ ही यहाँ पे कढ़ाई में लगाया जा रहा है रिफाइंड ऑयल। और देखिए इसको लगाने के बाद यहाँ पे गर्मा गर्म पूड़ियाँ इसमें निकाली जाएंगी। और इस तेल को अब अच्छे से गर्म कर लिया जाएगा, जिससे जैसे ही हम इसके अंदर पूड़ियाँ डालें वो फूलती हुई चली आए। तो देखिए यहाँ तेल अच्छा गर्म हो गया है और इसमें हम डाल देंगे अपनी पूड़ी।
और ये देखिए, पूड़ी अच्छे से ऊपर एक साथ तैर के आ रही है। इसका मतलब है जो तेल है अच्छा हमारा गर्म है और बाकी की पूड़ियाँ हम इसके अंदर छोड़ सकते हैं। एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कि पूड़ी बेलनी किस तरह से, ये देखिए किस तरह से ये पूड़ियाँ यहाँ पे बेल रहे हैं। तो जो भी हमें बेलन चलाना है बिल्कुल साइड से चलाना है, जिससे जो पूड़ी है साइड में तो पतली रहे और बीच में थोड़ी सी मोटी रहे। ये पूड़ियाँ बहुत जल्दी फूल के तैयार होती हैं, यानी जैसे हम तेल में इसको डालते हैं फूलती हुई चली आती हैं। और ये देखिए हमारी पूड़ियाँ एकदम बढ़िया से फूल रही हैं, गोल गोल। नीचे इन्होंने बिछा दिया है अखबार यहाँ पे, जिससे क्या होगा, ये जो तेल वगैरह है ना अच्छे से सोख लेगा। तो इस तरह से हम पूड़ियों को फटाफट इसके अंदर निकालते जाएंगे, जो भी पूड़ियाँ सिकेंगी। और ये देखिए हमारी जो पूड़ी है एकदम गरम गरम खस्ता गोल गोल फूली हुई पूड़ियाँ यहाँ पे निकल रही हैं, एकदम गर्मा गर्म पूड़ियाँ हैं और सब्जी बिल्कुल बनके तैयार है। और बिल्कुल इसी तरह हम यहाँ पे सारी पूड़ियाँ बना के तैयार कर लेंगे और इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ हमारी पूड़ी कैसी बनी है। और ये लीजिए एकदम गोल गोल फूली फूली खस्ता हमारी पूड़ियाँ बनके तैयार हो गई हैं। अब बस झटपट इन गर्मा गर्म पूड़ियों का लगाया जाएगा भोग और इसके बाद ये खाई जाएंगी। तो आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। पास में एक छोटी सी घंटी आती है, उसे ज़रूर से क्लिक कर दीजिएगा, जिससे जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और ये करना बिल्कुल फ्री है। तो आज के लिए बस इतना ही, जल्द ही मुलाकात होगी आपसे ऐसी एक मज़ेदार recipe के साथ। तब तक जुड़े रहिए Vardan Pakwan से, सबसे सीधा सबसे सरल।